असलाम वालेकु एवरीवन कैसे हैं आप सो आज की स्वीडियो में आप लोगों से शेयर करूंगी कि अगर आपके पास इस तरह का कोई भी अमराडी का कपड़ा है जैसे कि हमारी पुरानी कुर्तियों में इस तरह की अमराडी बनी होती है और हम उसको पुरानी उन्हें पर या के इकट देते हैं लेकिन इसको आप तके सकते हैं बहुत आप यह से एसकी डिजाइन इंक रएइमकर सकते हैं इस एमराडी के है plaster से हम बनाएंगे डिजाइंक तो सबसे पहले क्या करना है इस हम रोड़ी के चारू तरफ से कटने कर लेंगे इसमें आदा ईन छोड़ देना है साइड में और फिर कट कर लेना है इस तरह से चारू तरफ से कटने कर लेंगे और मेरे पास यह ाक उर्दी का एक पीसे था तो मैं इसे फिट ठेस प hemisphere दिखा लेना है और इसी तरह से जितने पीसे जोर बचे हैं उसको कट करके इसमें भी इस तरह से नौचस लगा के रख लेंगे तो यहां पर देखें मैंने इस तरह से कटिंग कर ली है अब मैंने लिया है पेपर ग्लू यहां पर पेपर ग्लू को इस तरह से लगा देना है जारो तर इसको मैंने बस ऐसे टम्प्रेरी इस तरह से कर लिया है क्योंकि इसके बाद इस पर हमें फैबरिक गलू लगा के स्टिक भी करना है तो यहाँ पर दीखे इस तरह से इसको चिपका लेना है और इसी तरह से जितने और भी पीसेज है उनको भी फोल करके इसको रख देंगे गंटे के लिए सुख जाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा तो यहाँ पर दीखे इस तरह से चिपक गया है ड्राइ हो गया है मैंने अधी गंटे के लिए छोड़ दिया था अब यह मैंने कुर्ती ली है इसका मैंने गला अल्रेडी बना कर रखा है तो इस तरह से मोटनेक बनाया है मैंने इस पर डिजाइन करूंगी आप अपने हिसाब से कोई सब भी डिजाइन इस पर बना सकती है तो यहां पर दिखे, इसको क्या करना है, यह मैंने लिया है फैब्रिक ग्लू, यह काफे स्ट्रॉंग होता है, स्टिक हो जाता अच्छे से इसमें, कपड़ा वगरा, तो यहां पर मैं इसके चारों तरफ इस तरह से इसको लगा दूंगी, इसको लगा लेना है इस बीच में भी इस तरह से लगा दिया अब इसको मैं गले के बिलकुल में लगाूंगी बिलकुल सेंटर पर और बिगीनर्स हैं तो पॉइंट बना लिजे इस तरह से यहाँ पर लगा के हलकेहातु से प्र्स कर दे और इसी तरह से इसके दूसरे पीचेस पे भी मैंने फैबरिक ग्लू को लगा लिया है देखिए यहां पे इस तरह से इसको लगा के यहां पे स्टिक कर लेंगे ऐसे इसी तरह से बाकियों को भी मैंने लगा के रख लिया है और इस तरह से इसको डिजाइनिंग कर और अगर आप बिगनर से तो इस पे एक लाइन ड्रॉ कर लें ताकि ये बिल्कु सीधा लगे इस तरह से पॉइंट बनाके लगाएंगे तो जादा असान रहेगा तो देखिए यहां पर मैंने इसको लगा दिया है इसी तरह से इसके सैड में भी लगाओंगी यहां से देखि के लिए रात भर छोड़ दें तो जादा अच्छा रहेगा वरना तीन से चार घंटा तो इसको रखें ताकि अच्छे से ड्राई हो जाए तो यहां पर देखिए नीचे के साइड में मैंने एक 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 लगा दिया था तब यह और अच्छा लग रहा था तो यहां पर देख कि इसके कार्णर में इस तरह से मैं इसके सिलाई करते जा रहे हूं और यहां पर गुमा गुमा के सिलाई करनी है कुशिस करें कि सुई नहीं उठाने पड़े कपड़े को इस तरह से गुमाते हुए रखें और फिर इस तरह से सिलाई करते हुए चले जाएं तो यहां पर द तो एक लाइक जरूर कर दीजेगा चैनल को मेरे सब्सक्राइब कीजे ताकि आपको इस तरह की और भी वीडियो देखने को मिले अगर फेस्बुक पर देखने हैं तो फ्लीज मेरे पेज को फॉलो कीजे लाइक कीजे शेयर कीजे तो मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्ट वीडियो में फिर से किसी ने टॉपिक के साथ तब तक के लिए रखिए आप लोग अपना खुबसरा ख्याल अल्लाहाफिस और बाए